आज मैं पनीर की एक ऐसी सब्ज़ी लेके आई हूँ जो सारे पनीर की सब्जियों पर भारी पड़ने वाली है। ये पनीर की सब्ज़ी बनाना बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है। इसमें ना cream पड़ता है ना काजू का पेस्ट पड़ता है, फिर भी ये सब्ज़ी इतनी रिच दिखती है, दिख रही है ना। और इसे बनाना बहुत ही आसान है और इस पनीर को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो बिना देरी किए, बिना इधर उधर की बात किए हुए मैं अपनी रेसिपी शुरू करती हूँ। मैंने लिया है 300 ग्राम पनीर, इसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है। इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच हल्दी का, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और मैंने चार पांच लहसुन की कलियों को क्रश कर लिया था, वो भी मैंने इसमें डालकर इसको अच्छे से मैरिनेट कर लिया है। मैरिनेट कर कर इसको आप 10 मिनट के लिए ढककर रख दें। 10 मिनट हो चुके हैं। अब मैं एक पैन ले लूँगी, इसमें मैं अपने पनीर को क्यूब्स को हल्का गोल्डन ब्राउन करूँगी। आ, मुश्किल से एक दो मिनट का समय लगता है और पनीर गोल्डन हो जाते हैं। आप इसे ऐसे भी, जब ये गोल्डन हो जाए ना, तो ऐसे भी स्नैक्स के रूप में बनाते बनाते एक आध पीस खा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत यमी और बहुत चटकदार लगता है। तो आ, मैं इसे धीरे धीरे हल्के हाथों से पलट कर गोल्डन कर लूँगी। लगभग ये गोल्डन हो चुका है और मसाले अब तेल भी छोड़ने लगे हैं, तो ये हो चुका है। अब मैं एक और पैन लूँगी, उसमें डालूँगी दो चम्मच घी, और मैंने जितना घी लिया है उतना ही इसमें मैं डालूँगी तेल। आप अपने पसंद का जो आप तेल खाते हो वो ले सकते हैं। और मैं इसमें डालूँगी एक बड़ी इलायची, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा, दो तीन लौंग, दो छोटी इलायची और एक तेज पत्ता। इन सारे गरम मसालों को हल्का भूनना है। और इसमें डालूँगी मैं दो हरी मिर्च, एक छोटा चम्मच जीरा का, और मैंने प्याज को बहुत बारीक काट लिया था, दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक काट लिया था। तो हमें प्याज को हल्का ब्राउन करने तक भूनना है। जब प्याज हल्का ब्राउन हो जाए तो इसमें जाएगा क्रश किया हुआ आठ से नौ लहसुन की कलियां और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इन सारे चीज़ों को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन करना है। जब इनका कलर बदल जाए तो इसमें डालिए एक छोटा चम्मच हल्दी का, एक छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर। इन सारे मसालों को फ्लेम को कम करके हमें भूनना है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। जब मसाले हल्का भुन जाएं तो आप इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर का प्यूरे बनाकर इसमें डाल दीजिए। प्यूरे तीन टमाटर का मैंने इसलिए बोला क्योंकि मैं इसमें कोई cream यूज़ नहीं कर रही हूँ, काजू का पेस्ट यूज़ नहीं कर रही हूँ। हमें इसी से, इसे टमाटर से ही इसका फ्लेवर बढ़ाना है।
तो मसालों को मैं ढक कर पाँच से छः मिनट के लिए लो मीडियम आंच पर पकाऊंगी जब तक मसाले और तेल अलग ना हो जाए। ये दिख रहे हैं ना, अब अलग हो चुके हैं, तेल अलग हो चुका है, मसाला अलग हो हो चुका है। इसी के साथ जाएगा इसमें आधा कप दही। दही से इसका रिचनेस बढ़ता है। दही को मैं इसमें अच्छे से मिला लूँगी। जब दही मिल जाए अच्छे से तो इसमें जो मैंने पनीर को फ्राई करके रखा था उसको इसमें डाल दूँगी। पनीर डालने के बाद मैं इसमें डालूँगी नमक, क्योंकि मैंने पहले भी नमक डाला था तो मैं हिसाब से नमक डाल रही हूँ। आप भी नमक का हिसाब रखिएगा, नहीं तो ये ज़्यादा नमकीन हो जाएगी। तो नमक को मिलाकर मैं इसको थोड़ी देर के लिए छः मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप इसमें आधा कप पानी भी मिला सकते हैं। ये दिख रही है ना बिल्कुल तैयार। तो ये सब्ज़ी हो चुकी है। इसमें जाएगा कसूरी मेथी, क्रश करके इसमें डाल लीजिए। कसूरी मेथी डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे। फ्लेम को बंद करने के बाद इसमें जाएगा ढेर सारा धनिया का पत्ता, लगभग तीन, दो से तीन चम्मच है ये, और इसे भी मैं मिला लूँगी। और मिलाकर अब आती है प्लेटिंग की बारी। तो मैं इसे एक सर्विंग बाउल में बाहर निकाल लूँगी। इस सब्ज़ी को आप तंदूरी नान के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, कुलचे के साथ खाइए, चावल के साथ तो बहुत ही यमी लगती है। लग रही है ना ये सब्ज़ी बहुत अच्छी, कोई मेहनत भी नहीं है, कोई इसमें हाई फाई मैंने कोई ऐसा सामान भी नहीं डाला, ये फिर भी इतनी टेस्टी दिख रही है और बहुत रिच बनी है ये सब्ज़ी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो के लिए, तब तक शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.